पंजाब में 20 फरवरी को नई सरकार के लिए मतदान होगा इससे पुर्व भाजपा कॉंग्रेस आम आदमी पाटी शिरोमनी अकाली दल सहित अन्य पाटियों की ओर से चुरौ प्रचार में पूरी ताकत लगाई जा रही है इसे बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी पंजाब के जालंधर में बड़ी रैली को संबोधित करने आ रहे हैं इसे को लेकर भाजपा के पंजाब प्रभारी और केंद्रे जल शक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत ने से खास बाकशीत की हमारे समधाता चनर शेखर शर्माने पंजाब में 20 फरवरी को चुनाओ होने जा रहे हैं और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी आज यहां बड़ी रैली करने जा रहे हैं पंजाब के प्रभारी कजिंद्र सिंग से कावत हमारे साथ मुझूद हैं उनसे चर्चा करते हैं पंजाब की एलेक्शन को लेकर कि किस तरह का माहूल पंजाब में चल रहा है पंजाब की जनता बारतिय जनता पार्टी को एक सटीक विकल्प के रूप में अब देखने लगी है और जहां कुछ समय पहले तक पंजाब में बारतिय जनता पार्टी के लिए संभावनाएं होंगी इसको लेकर कि लोग शशंकित थे आशंकित थे लेकिन परिष्टितियां बदली हैं और बारतिय जन्ता पार्टी ने बहुत तेजी से गती पकड़ी है जिस तरह से बारतिय जन्ता पार्टी का कुन्बा सम्रद हुआ है निरंतर लोगों का जुड़ना जा रही है और उसके साथ साथ में बारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं को रोकने के लिए, नेताओं को रोकने के लिए, प्रत्याशियों को रोकने के लिए, जो अपरादिक हतगंडे अपनाए जा रहे हैं, यह जो frustration यहां की established parties का निकल रहे हैं, यह इस बात का परिचायक है कि बारत तेजी से आगे बढ़ दे हैं, आतंकवात नशे के एकलाब बीजेपी का यह बड़ा अभियान है कि पंजाब को नशे संभू करना है, आतंकवात मिठाना है, और भीरों की सैनिकों की भूमी कहा जा रहा है, जो दीजी ने भी अपने गयानों में शुक्तवार कहा है, देख को बचाने के लिए बहुत कुरुबानियां दिये, हिंदी की चादर के रूप में तेगवा गुरु तेगबादर जी को समाना गया, गुरु गोविन सिंग जी ने इस धर्ती और धर्ती के सम्मान और धर्म को बचाने के लिए अपना पूरा परिवार जो है वो बलिदान कि पुरा देश नतमस तक हो करके पंजाब के इस दबालदानी भूमी को नवन करता है मानि प्रदानमंति जी ने भी सदय भी मुख्यमंत्री रूप में गुजरात में काम करते हुए भी और प्रदानमंत्री के रूप में भी पंजाब के सिखों के लिए सिख धर्म के लिए गुरू का घर बनाने के लिए अनेक अनेक निर्णे लिए और सिक्कों से जुड़ीवे सारी समस्याओं का समाधान जो है मन्ने प्रदानमेंत्री ने किया है लेकिन इसके साथ साथ में सीमावरती प्रदेश होने के नाते पंजाब भारत की रक्षा के लिए पश्चिमी छेत्रिक लिए पश्चिमी सीमा के लिए बहुत महित्वपूर्ण है जिस तरह से पंजाब में सुरکशा को लेकरके सैंद्र लगा ही गई है पहले भी जिस तरह वातारण उसके काड़से पैदा हुए आतंकवाद जो सीमा पार से प्राइज जित हो करके जिस तरह से इस पंजाब में दावानल की तरह धरका था एक बार फिर उस तरह के शड़ियन तरकिये जा रहे हैं तकनीकी के माधियम से द्रोन्स के माधियम से RDX की ड्रॉपिंग हो रही है साइकोलोजिकल वारफेर के तहत यहां जो है नशे खोरी की लट लगाई चाह रही है लोगों बड़ावा दिया चाह रहा है सीमा पार से सिंथाटिक ड्रग्स यहां आ रही है और पंजाब में जो है सुरक्षा और माफिया यह दो बड़े विशे बन चुके और देश की जनता इनके समाधान के लिए बरती जनता पार्टी को एक मात्र विकल्प के रूप में देखती है क्योंकि पछले पात साल तक कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी इन विशेओं पर कोई भी स्थाई रूप से अंकुछ नहीं लगाया जा सका उससे पहले दस साल तक जिस तरह की सरकार यहां थी उस सरकार के बहुत सारे लोगों के दामन पर भी इन सारे विशेओं से जुड़ेवे चीटे लगे तो ऐसी परिस्तिती में बारतीय जनता पार्टी ही एक मात्र विकल्प है क्योंकि आम आदमी पार्टी जिस तरह से दिल्ली में असफ़ल हुई है लोग अब उसे इस पंजाब जैसे संस्टिप प्रदेश के लिए उपयोक तो नहीं माने पुलवामा की प्रदी बख्शी है या क्या मैं सुझे ना चाहेंगे साइगे को किस सुझा नहीं जैंकि निश्चित रूप से पुलवामा और पुलवामा के बाद में की बाद की एर स्ट्राइक इसको देश का इतियास कभी नहीं भूलेगा और आने वाले समय में भी देश और दुरिया में इसको एक पॉइंट ओफ रफरेंस के रूप में याद किया जाएगा जो भारत की छवी पूरे विश्यो भर में एक कमजोर देश के रूप में बनी हुई थी जिस तरह से भारत में निरंतर आतंकवादी घटनाएं गाए बगाएं किसे ने किसी शहर में और भारत के सुदूर दक्षिन से लेकर के उत्तर से और पूरव से लेकर के पश्चिम तक हर बड़े शहर को आतंकवाद की लपेट ने लपेटा आतंकवादी घटनाए हुई लेकर नरेंद्र मोदी जी के शशक्त शाशन में जिस तरह से सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करके देश में बैटे वे लोगों को और देश के बाहर बैटे वे लोगों को जो भारत के विरोध में भारत को कमजोर करने का स्वपने देखते थे उनको एक सपष्ट संक केत इस पुलवामा के बाद की एर स्ट्राइक से दिया कि अब भारत विरोधी गटविदियों को भारत ने देश में बरदाश करेगा और ने देश के बाहर ही और उसका परिनाम आज पूरा देश और दुनिया देख रही है कि उसके बाद में आतंकवाद की घटनाओं पर नकसल बाद भी सिमठते सिमठते कुछ जिलों तक अब केवल सीमीत रहया जो कभी देश के 256 जिलों तक प्रभावित थे आज कुछ जिलों की कुछ त़हसीलों तक की पेवल सीमीत रहय गया और जिस रासते पर नरेद्र मोदी जिस शाशक्ता के साथ में लेकर कर चलें मुझे विश्वास है कि भारत इन समस्याओं से हमेशा हमेशा के लिए जो है वो